दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों हमारे देश का Tejas mark one A fighter jet Indian air force के लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है। ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि हमें तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट को स्किप कर कर ज़्यादा powerful Tejas mark two aircraft के ऊपर फोकस करना चाहिए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों दोनों प्लेटफॉर्म से ही इंपॉर्टेंट हैं और क्यों हमारी एयरफोर्स को तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है। दोस्तों, हमारा देश 83 tejas mark one A aircraft बनाने वाला है, जो कि तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट का एक इम्प्रूव्ड वेरिएंट है। इसको लेकर डील इसी साल हो जाने वाली थी। इसके बारे में बाद में कहा गया था कि दिसंबर में इसकी डील होने वाली है, लेकिन अभी ऐसी खबर आई है कि इसकी डील को डिले कर दिया गया है और शायद 2021 की शुरुआत में इसकी डील हो जाएगी। लेकिन इसकी डिलीवरी को लेकर काफ़ी सवाल उठे थे कि क्या एचएएल इसके लिए रिक्वायर्ड प्रोडक्शन कैपेसिटी मेंटेन कर भी पाएगा या नहीं। दोस्तों, ये एयरक्राफ्ट हमारी इंडियन एयरफोर्स में पुराने हो चुके मिग 21 बाइसन एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करेगा, जो कि अभी हमारी एयरफोर्स में इंटरसेप्टर का रोल प्ले कर रहे हैं। ये एक काफ़ी लाइट वेट एयरक्राफ्ट है जो कि ज़्यादा पेलोड कैरी नहीं कर सकता है, लेकिन इसके साथ ही ये काफ़ी सस्ता एयरक्राफ्ट भी है और इसे एक इंटरसेप्टर रोल में बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। इस एयरक्राफ्ट को हमारी एयर स्पेस में घुसने वाले एयरक्राफ्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और जैसे कि अभी हमारी एयरफोर्स को हमारे देश द्वारा बनाई गई अस्त्र सीरीज की एयर टू एयर मिसाइल्स मिल रही हैं, तो ये एयरक्राफ्ट एक बहुत ज़्यादा potent beyond visual range air to air fighter बन सकता है। जैसा कि इससे पहले आपने एक न्यूज़ सुनी होगी कि ताइवान अपने पुराने हो चुके मिराज एयरक्राफ्ट को बेचना चाहता है, लेकिन वो एयरक्राफ्ट इतने ज़्यादा पुराने भी नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी ताइवान इन एयरक्राफ्ट को इसलिए बेचना चाहता है क्योंकि वो एयरक्राफ्ट ज़्यादा वेयर एंड टीयर का शिकार हो चुके हैं। इसके बारे में ये रीज़न दिया गया था कि क्योंकि वहाँ की एनवायरनमेंट ऐसी है और क्योंकि चाइना के एयरक्राफ्ट उनकी एयर स्पेस के तरफ आते हैं तो उन्हें इंटरसेप्ट करने के लिए उन्हें इन एयरक्राफ्ट को ज़्यादा स्ट्रेस में मेंटेन करना पड़ता है और क्योंकि ज़्यादा सॉर्टिस करनी पड़ती हैं तो उनके एयर फ्रेम के ऊपर काफ़ी स्ट्रेस आता है और यही कारण है कि उनके एयरक्राफ्ट ज़्यादा वेयर एंड टीयर का शिकार हो रहे थे और जापान के फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ भी यही केस देखा गया था। यही कारण है कि हमें भी एक ऐसे इंटरसेप्टर एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है जो कि ज़्यादा सस्ता हो और ज़्यादा बड़े नंबर्स में बनाया जा सके और एक इंटरसेप्टर रोल में बहुत अच्छी तरह काम कर सके। और क्योंकि तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट हमारे देश ने खुद बनाया है तो इसे मास प्रोड्यूस करना काफ़ी ज़्यादा महंगा साबित नहीं होगा। और इसके साथ ही क्योंकि ये एक इंडिजिनस एयरक्राफ्ट है और क्योंकि हम तेजस मार्क टू और Amca और twin engine deck based fighter aircraft जैसे नए एयरक्राफ्ट डेवलप कर रहे हैं, तो उनमें इस्तेमाल की जाने वाली टेक्नोलॉजीज के लिए भी ये एयरक्राफ्ट एक टेस्ट बेड साबित होगा।
जो भी टेक्नोलॉजीज उन नए एयरक्राफ्ट में लगाई जाएंगी वो इस एयरक्राफ्ट में वैलिडेट कर ली जाएंगी और उनसे पहले वो टेक्नोलॉजीज इस एयरक्राफ्ट में ऑपरेशनलाइज हो जाएंगी। तो जो technologies Tejas mark two aircraft के लिए चाहिए होंगी वो ज़्यादा तौर पर इसी एयरक्राफ्ट में टेस्ट की जा चुकी होंगी। और क्योंकि ये हमारा खुद का प्लेटफॉर्म है तो हम इसके इस्तेमाल से नई नई टेक्नोलॉजीज़ के साथ एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि चाइना का जो जे टेन फाइटर एयरक्राफ्ट है उसके साथ उन्होंने थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल्स के साथ भी एक्सपेरिमेंट किया है और क्योंकि वो उनका खुद का एयरक्राफ्ट है तो उसमें वो अपनी मर्जी के मुताबिक चेंजेस कर सकते हैं। यही फ्लेक्सिबिलिटी हमें हमारे तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट के साथ मिलेगी। इसके साथ हम किसी भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमारी इंडियन एयरफोर्स के फाइटर रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अभी के लिए यही फाइटर एयरक्राफ्ट ज़्यादा सूटेबल लगता है। वो इसलिए है क्योंकि अगर इस साल या अगले साल की शुरुआत में इस एयरक्राफ्ट के लिए जो डील है वो साइन हो जाती है तो 2023 तक इस एयरक्राफ्ट की डिलीवरीज इंडियन एयरफोर्स को मिलनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन वहीं अगर हम तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के बारे में देखें तो 2023 तक उसका केवल प्रोटोटाइप ही सामने आएगा और उसके बाद उसके प्रोडक्शन में एंटर होने तक 2026 तक का समय लग जाएगा और तब तक हमारी इंडियन एयरफोर्स को उनकी फ्लीट स्ट्रेंथ को पूरा रखने के लिए किसी एयरक्राफ्ट की जरूरत होगी। और तेजस मार्क वन ए ही ऐसा एयरक्राफ्ट है जो कि इंडियन एयरफोर्स के पास अभी इंडिजिनसली और रेडली अवेलेबल है, जिसे कि मास प्रोड्यूस किया जा सकता है और इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर हम एम एम आर सी ए या M R F A tender के बारे में देखें तो उसको फाइनलाइज करने में भी काफ़ी समय लग सकता है और उसकी फाइनलाइजेशन के बाद भी उन एयरक्राफ्ट की डिलीवरी शुरू होने में भी काफ़ी समय लग जाएगा और तब तक हमें किसी न किसी कॉन्फ्लिक्ट का सामना करना पड़ सकता है। और किसी कॉन्फ्लिक्ट का सामना करने के लिए अगर हमारी इंडियन एयरफोर्स की फ्लीट स्ट्रेंथ पूरी नहीं होगी तो हमारे लिए ये मुश्किल पैदा हो सकती है। और इसके साथ ही तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट अगर हम पाकिस्तान के संदर्भ में देखें तो ये काफ़ी केपेबल एयरक्राफ्ट है। ये लगभग पाकिस्तान की आधी एयरफोर्स का मुकाबला कर सकता है और इसके साथ ही ये चाइना के भी बहुत सारे फाइटर्स का मुकाबला कर सकता है। चाइना की फ्लीट को भी अगर हम देखें तो उनकी एयरफोर्स में भी बहुत सारे पुराने एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया जाता है। वो मिग 21 एयरक्राफ्ट की कॉपीज़ का इस्तेमाल करते हैं। उनको इस्तेमाल करने के पीछे भी वजह यही है कि क्योंकि वो एयरक्राफ्ट काफ़ी सस्ते हैं और क्योंकि उन्हें बहुत बड़ी एयर स्पेस को प्रोटेक्ट करना है तो वो अभी भी इन पुराने एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसीलिए हमें एक इंटरसेप्टर के रोल में तेजस मार्क वन ए एक बहुत अच्छा एयरक्राफ्ट मिल रहा है और इसी एयरक्राफ्ट को हम मॉडिफाई कर कर इसके अलग-अलग वेरिएंट्स भी बना सकते हैं।
इसके वेरिएंट्स के ऊपर काम कर कर जो हमें टेक्नोलॉजी मैच्योरिटी मिलेगी, उसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम नए तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट और Amca में कर सकते हैं। और यहाँ तक सवाल ये रहता है कि हमें तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट को स्क्रैप कर कर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के ऊपर फोकस करना चाहिए। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि जैसा कि हमने आपको पहले बताया है कि इस एयरक्राफ्ट के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होना है, उसके साइन होने के बाद 2023 तक इसकी डिलीवरी शुरू हो जाएंगी और एचएएल के प्रॉमिस के मुताबिक वो हर साल 20 एयरक्राफ्ट को डिलीवर करने की कोशिश करेंगे। और वहीं अगर हम तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट को देखें तो उसकी प्रोडक्शन काफ़ी लेट है, तो तब तक हमारी एयरफोर्स को किसी नए एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है। तो यहाँ पर यह कह देना कि हमें तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट को स्क्रैप कर देना चाहिए तो वो सही बात नहीं होगी। हमें तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट की भी उतनी ही ज़रूरत है जितनी हमें तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है। और जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है वो अलग रोल निभाएगा और जो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट है वो अलग रोल में इस्तेमाल किया जाएगा। तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट हमारे मिराज सीरीज़ के एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करेगा और वहीं जो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट है वो मिग ट्वेंटी वन बाइसन जैसे एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करेगा। तो दोनों की ही अपनी ही इंपॉर्टेंस है, तो और किसी को भी स्क्रैप करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।